हेलो फ्रेंड्स, अगर आप सुबह सुबह कम तेल में और हेल्दी नाश्ता खाना चाहते हैं तो मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इजी और टेस्टी नाश्ता की रेसिपी लेके आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो देर किस बात की, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे सबसे छोटा वाला मिक्सर जार और इसमें डालेंगे एक छोटा साइज़ का प्याज कटा हुआ, दो हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। एक छोटा साइज़ का कटा हुआ शिमला मिर्च लेंगे, थोड़ा सा हरी धनिया के पत्ते और इसे हमें दरदरा पीस लेना है। तो इसे हमें पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा ही पीसना है। तो ये देखिए जितना हमें चाहिए उतना ये पीस गया है। अब कर लेते हैं आगे की तैयारी। तो यहाँ पर लेंगे दो उबले हुए आलू। तो आलू को मैश करके लेना है। तो यहाँ पर आलू को मैश करके लीजिए या कद्दूकस करके, लेकिन एक भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। इनको ठंडा कर अच्छे से छील लिया था और अच्छे से मैश कर लेना है। अब इसमें कुछ बेसिक मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले एक पिंच हल्दी पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। कुछ भी फालतू मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है, उसके बिना भी ये बहुत ही चटपटा बनेगा। और जो मैंने सब्जियों का मिक्सचर बनाकर तैयार किया है, इसमें हम डाल देंगे। आप इसमें पत्ता गोभी, फूल गोभी, गाजर भी डाल सकते हैं। अब स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे। नमक जितना भी खाते हैं उस हिसाब से आप नमक डाल लें। और इन सब्जियों को और इन आलूओं को आपस में अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए जो हमारी सब्जियां थी आलूओं में अच्छे से मिल गई है। तो अब हमें क्या करना है, अब हम लेंगे एक कप सूजी बारीक वाली। अगर आपके पास बारीक वाली नहीं है तो एक बार मिक्सर में चला लें। आप इस रेसिपी को सूजी की जगह चावल के आटे से भी बना सकते हैं। अब साथ में थोड़ा सा पानी डालेंगे और सूजी काफ़ी पानी पीती है तो यहाँ पर आप थोड़ा देख के ही पानी डालें। सूजी को हम या सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। तो आपको मालूम ही होगा कि सूजी फूलने में थोड़ा टाइम लेती है। तो बस इसे हम मिक्स करके 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे।
तो यहाँ पर 10 मिनट हो गया है। तो यहाँ पर सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालेंगे, खाने वाला सोडा जिसे कहा जाता है। अब इसे हम मिलाएंगे। तो दोस्तों, ये नाश्ता दिखने में जितना अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इस नाश्ते को बना लेते हैं। तो यहाँ पर आप पेन, कढ़ाई, तवा जो भी है आप ले लीजिए। फिर इसमें एक चम्मच इस तरह से तेल डाल देंगे। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है और इसमें एक चम्मच बेटर डाल देंगे और इस तरह से फैला देंगे। तो देखिए इस तरह से फैला देना है और इसे ढककर धीमी आंच पर एक से दो मिनट अच्छे से पकने देंगे। तो यहाँ दो मिनट हो गए हैं, नाश्ता का कलर चेंज हो गया है। अब इसे पलट देंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही जालीदार बनकर तैयार होता है। तो इसे हम पलट दिए हैं और ये नाश्ता का कलर बहुत ही बढ़िया आया है। तो इसी तरह से उलट पलट कर अच्छे से सेक लेंगे। तो देखिए बहुत ही जालीदार नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। ये नाश्ता हमारा एक बनकर तैयार है। इसे हम निकाल लेते हैं। तो आप लोगों को सामने से दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना जालीदार नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो फिर इसी तरह से और एक नाश्ता बनाकर दिखला देते हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको ज़्यादा कुछ मिलाना नहीं है, आपको बाहर से भी लाना नहीं है। घर की कुछ चीज़ों से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगी। ये नाश्ता आपको जब भी मन करे तुरंत बना सकते हैं और अपने बच्चे के टिफ़िन में दे सकते हैं। तो ये नाश्ता भी बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से सारे नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए एक कप सूजी में ढेर सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों, रेसिपी कैसी लगी? अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।